अध्याइश है ध्यान योग श्री भगवान ने कहा जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रतिया ना सकत है और जो अपने कर्टव्य का पालन करता है वही सन्यासी और अस्त्री योगी है वह नहीं जो ना तो अगनी जराता है और ना कर्म करता है ये पांडुकुत्र जिसे सन्याग कहते हैं उसे ही तुम योग अर्थात परब्रम से युक्त होना जानो क्योंकि इंदे तत्ति के लिए इच्छा को त्यागे बिना कोई कभी योगी नहीं हो सकता अश्टांग योग के नवसाधक के लिए कर्म साधन कहलाता है और योग सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कारे कलापों का परित्याजी साधन कहा जाता है जब कोई पुरुष समस्त भौतिक इच्छाओं का त्याग करके न तो इंदे तप्ति के लिए कारे करता है और न सकाम कर्मों में प्रवत्त होता है तो वह यूगा रूर कहराता है मनुश्य को चाहिए कि अपने मन की सहायता से अपना उधार करे और अपने को नीचे ना गिरने दे यह मन बद्जीव का मित्र भी है और शत्रू भी जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सरुष्रेश्ट मित्र है जिन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रू बना रहेगा जिस्ने मन को जीत लिया है उसने पहले ही फरमात्मा को प्राप्त कर लिया है क्योंकि उसने शांती प्राप्त कर लिया है ऐसे पूरुष के लिए सुख दुख सरदी गर्मी एवे मान अप्मान एक से हैं वह व्यक्तिय आत्म साशातार को प्राप्त पत्था योगी कहलाता है जो अपने अर्जित ग्यान पत्था अनुभूती से पून तया संतुष्ट रहता है ऐसा व्यक्तिय अध्यात्म को प्राप्त पत्था जितेंद्रिय कहलाता है वह सली वस्तों को चाहे वे कंकर हो पत्थर य जाकि सोना एक समान देखता है, जब मनुश्य निश्क पथे कैशियों, प्रीय मित्रों, नत्तों, म 재밌ों, इश्वालिओं, शत्रोंytt संथा मित्रों, उन्यात्माओं एवं पापियों को समान भाव से देखता है, तो घै और भी उन्नत माना जाता है योगी को चाहिए कि वे सदैव अपने शरीर, मन तथा आत्मा को परमेश्वर में लगाए एक आंते स्थान में रहे और बड़ी सावधानी के साथ अपने मन को वश में करे उसे समस्ता कांशाओं तथा संग्रे भाव की च्छाओं से मुक्त होना चाहिए योगा भ्याद के लिए योगी एक आंते स्थान में जाकर भूमी पर पुशा बिछा दे और फिर उसे मुर्च छाला से धके तथा उपर से मुलायम वस्तर बिछा दे आसन न तो बहुत उंचा हो ना बहुत नीचा यह पवित्रिस स्थान में सिसो योगी को चाहिए कि इस पर जड़ता पूर्वक बैठ चाय और मन, किंद्रियों तथा कर्मों को वश्म करते हुए तथा मन को एक बिंदू परिच्थित करके लिए योगा भ्यास करें योगा भ्यास करने वाले को चाहिए कि वे अपने शरीर, गर्दन तथा सिर को सीधा रखे और नाग के अगले सिरे पर दृष्टी लगाए इस प्रकार वे अविचलित तथा दमित मन से भय रहे, विशई जीवन से पूर्टया मुक्त होकर अपने हिदय में मेरा चिंतन करें और मुझे ही अपना चरम रख्षे बनाए इस प्रकार शरीर, मन तथा कर्म में निरंतर सियम का अभ्यास करते हुए सयमित मन वाले योगी को इस भोतिक अस्थित्व कि समाप्ती पर भगवत धाम की प्राप्ती होती है हे अरजुन जो अधिक खाता है या बहुत कम खाता है जो अधिक सोता है अत्वा जो परियात नहीं सोता उसके योगी बनने की कोई संभावना नहीं है जो खाने, सोने, आमोद, प्रमोद तथा काम करने की आदतों में नियमित रहता है वह योगा भ्याजवारा समस्त भौतिक लेशों को नश्ट कर सकता है जव योगी योगा भ्याजवारा अपने मानसिक कारे कलापों को वश्मे कर लेता है और अध्यात्म में इस्थित हो जाता है पर था समस्थ भौत की च्छाओं से रहित हो जाता है तब वह योग में सुष्थिर कहा जाता है जिस प्रकार वायू रहित इस्थान में लीपक खिर्दा डुलता नहीं उसी तरह जिस योगी का मन वश्मे होता है वह आत्म तत्व के ध्यान में सदैव इस्थिर रहता है सिध्धी की अवस्था में जिसे समाधी कहते हैं मनुष्य का मन योगा भ्यास के द्वारा भौतिक मांसी क्रियाओं से पूर्टे अस्वयमित हो जाता है इस सिध्धी की विशेष्टा यह है कि मनुष्य शुद्ध मन से अपने को देख सकता है और अपने आप में आनंद इठा सकता है उस आनंद में सिध्धी में वह दिव्य इंग्यों द्वारा असीम दिव्य सुख में सिध रहता है इस प्रकार इस्थापित मनुष्य कभी सत्य से विपत नहीं होता और इस सुप की प्राप्टी हो जाने पर प्रहिश से बड़ा कोई दूसरा लाव नहीं मानता ऐसी सित्य को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कटनाई में भी विचलिक नहीं होता यह निसंदे भौतिक संसर्ग से उत्पन होने वाले समस्त दुखों से वास्तव एक मुक्ती है मनुष्य को चाहिए कि संकल्टता शद्धा के साथ योगा भ्यास में लगे और पत्स से विचलिक नहूँ उसे चाहिए कि मनोधर्म से उत्पन समस्ते च्छाओं को तरक वाद रूप से त्याग दे और इस प्रकार मन के द्वारा सभी ओर से इंद्रियों को वश्मे करे धीरे धीरे प्रम्शह पूर्ण दुश्वास पूर्वक बुद्धी के द्वारा समाधी में सिथ होना चाहिए और इस प्रकार मन को आत्मा में ही सिथ करना चाहिए और अन्य कुछ भी नहीं सोचना चाहिए मन अपनी चंचलता तता अइस्थिता के कारण जहां कहीं भी विच्ण करता हो मनुश्य को चाहिए कि उसे वहां से खींचे और अपने वश में लाए जिस योगी का मन मुझ में इस्थि रहता है वह निश्चही दिव्य सुक की सरवोच सिध्धी प्राप्त करता है जहर जोगुन से पड़े हो जाता है वह परमात्मा के साथ अपनी गुणात्मत एक्ता को समचता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निव्रत हो जाता है इस प्रकार योगा भ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्म सैयमी योगी समस्त भौतिक कर्मत से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिव्य प्रेम भक्ती में परम सुक्त दाप्त करता है वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझ को और मुझ में समस्त जीवों को देखता है निसंदे सरूप सिद्ध ग्रक्ती मुझ परमेश्वर को सरवत्र देखता है जो मुझे सरवत्र देखता है और सब कुछ मुझ में देखता है उसके लिए ना तो मैं कभी अद्रश्य हो वे हर प्रकार से मुझ में सदैव इस्तित रहता है। ये अर्जुन वे पूर्ण योगी है जो अपने तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तता दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। अर्जुन ने कहा ये मदसुदन आपने जिस योग पद्यती का संशेप में वर्णन किया है वह मेरे लिए अविभारिक तता असानी हैं क्योंकि मन चंचल तता अइस्तिर है। ये क्रिष्न क्योंकि मन चंचल उशंखल ठठील सता अथ्यन्त बल्वान है तए मुझे इसे वश्मे करना वायू को वश्मे करने से भी अधिक कठिन लगता है। भगवान शिक्रश्ण ने कहा, ये महा बाहु कुंती पुत्र, लिसंदे चंचल मन को वश्मे करना अत्यंत कठिन है, किन्तु उप्युकता भ्याद द्वारा चता विरक्ती द्वारा ऐसा संभव है, जिसका मन श्रंकल है, उसके लिए आत्म साक्षातार कठिन कार्रे होता है, किन्तु जिसका मन संयमित है, और जो समचित उपाय करता है, उसकी सफलता धू है, ऐसा मेरा मत है, अरजुन ने कहा, ये कृष्ण, उस असफल योगी की गती क्या है, जो प्रारम में शद्धा पूर्वक आत्म साक्षात कार के विली ध्रहन करता है, किन्तु बाद में भौत के कारण उससे विचलित हो जाता है, और योग सिद्धी को प्राप्त नहीं कर पाता, ये महा बाहु कृष्ण, क्या ब्रह्म प्राप्ति के माल्ग से धष्ट ऐसा व्यक्ति, आध्यात्मित पता भौतिक, दोनों ही सफलताओं से चुत नहीं होता, और छिन्न भिन्न बादल की भाती विनष्ट नहीं हो जाता, जिसके फलसुरूप उसके लिए किसी लोग में कोई स्थान नहीं रहता, ये खृष्ण, यही मेरा संदे है, और मैं आपसे इसे पूर्ट्या दूर करने की प्रार्षना कर रहा हूँ, आपके तरिक्तन्य कोई ऐसा नहीं है, जो इस संद ये को नश्ट कर सके, भगवान ने कहा, ये प्रथा पुत्र, कल्यान कारियों में निरत योगी का, न तो इस लोक में और न परलोक में ही विनाश होता है, ये मित्र, भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता, हसफल योगी पवित्लात्माओं के लोकों में अनेक अनेक वर्षों तक भोग करने के बाद, या तो सदाचारी पुर्षों के परिवार में, या की धनवानों के कुल में जन्म लेता है, अत्वा, वे ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है, जो अति बुद्धिमान है, निश्चही इस संसार में ऐसा जन्म धुरलब है। ये कुरुनंदन ऐसा जन्म पाकर वह अपने पूरु जन्म की दैवी चेतना को पुनह प्राप्त करता है। और पूर्ण सफलता प्राप्त करने के उदेश्य से वह आगे उन्नती करने का प्रयास करता है। अपने पूरु जन्म की दैवी चेतना से वे ना चाहते हुए भी सुतह योग के नियमों की औरा करशित होता है ऐसा जिग्यासु योगी शास्त्र के निष्ठानों से परेशित होता है और जब योगी समस्त करमत से शुद्ध होकर सची निष्ठा से आगे प्रगती करने का प्रयास करता है तो अंत्तो कत्वा अने काने जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धिलाब करके वह परम गंतव्य को राप्त करता है योगी पुरुष तपस्वी से यानि से तथा सकाम कर्मी से बढ़कर होता है अतहे अरजुन तुम सभी प्रकार से योगी बनो और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत शद्धा पूर्वक मेरे परायान है अपने अंत्यकरण में मेरे विशय में सोचता है और मेरे जिज्य अपने भक्ती करता है बहे योग में मुझसे परमंत रंग रूप से युप से रहता है और सबों में सरवोच्च है यही मेरा मत है